Hello friends, welcome to study news. इस वीडियो में हम लोग एक महान योद्धा maharana pratap के बारे में बात करेंगे। अद्भुत शौर्य और साहस के प्रतीक maharana pratap, जिन्हें बचपन और युवावस्था में कीका नाम से भी पुकारा जाता था, maharana pratap के पास शुरू से ही चेतक नाम का एक सबसे प्रिय घोड़ा था। उनकी वीरता के साथ ही लोग चेतक की स्वामी भक्ति की कहानियाँ भी सुनाते हैं। देश पर आक्रमण करने वाले विदेशी और खूंखार मुगलों से maharana pratap ने कई लड़ाइयाँ लड़ी। इनमें सबसे ऐतिहासिक लड़ाई हल्दी घाटी मैदान में हुई थी। maharana pratap की लंबाई सात फीट और वजन 110 किलोग्राम का था। ये एक बाहुबली योद्धा थे। उनका भाला इक्यासी किलो वजनी था और उनके छाती का कवच बहत्तर किलो का था। उनके भाला, कवच, ढाल और साथ में दो तलवार का वजन मिलाकर 208 किलो का वजन होता था। ये सभी आज भी चित्तौड़गढ़ और Kumbhalgarh के संग्रहालयों में रखे गए हैं। तो इस वीडियो में ऐसी ही दिलचस्प बातें maharana pratap के बारे में जानेंगे। So let's start. Maharana Pratap का पूरा नाम Maharana Pratap Singh Sisodia है। ये सिसोदिया Udaipur Mewar में sishodiya Rajput rajvansh के राजा थे। उनका नाम इतिहास में वीरता और दृढ़ प्रण के लिए अमर है। उन्होंने मुगल सम्राट Akbar की अधीनता स्वीकार कभी नहीं की और कई सालों तक संघर्ष किया। maharana pratap ने मुगलों को कई बार युद्ध में पराजित किया। इनका जन्म लगभग एक मई 1540 में वर्तमान Rajasthan के Kumbhalgarh में Maharana Uday Singh एवं माता Rani Jaywant Kanwar के घर में हुआ था। Kumbhalgarh का दुर्ग Rajasthan के राजसमंद जिले में स्थित है। इस दुर्ग का निर्माण maharana कुंभा ने सन 13 मई चौदह सौ उनसठ में कराया था। इस किले को अजयगढ़ कहा जाता है क्योंकि इस किले पर विजय प्राप्त करना दुष्कर कार्य था। इसके चारों ओर एक बड़ी दीवार बनी हुई थी जो चीन की दीवार के बाद विश्व की दूसरी सबसे बड़ी दीवार है। यह किला यूनेस्को की सूची में सम्मिलित है। Kumbhalgarh किले को Mewar की आंख भी कहा जाता है। Kumbhalgarh किले के बारे में हमने एक अलग से वीडियो बना रखी है, उसे आप देख सकते हैं। maharana pratap ने तेरह साल की उम्र में बाघ का शिकार किया था। maharana pratap बचपन से ही बहुत साहसी और कुशाग्र बुद्धि के धनी थे। इनके पिताजी की मृत्यु के बाद maharana pratap का राज्याभिषेक 28 फरवरी 1572 को Kumbhalgarh दुर्ग में हुआ था।
महाराणा प्रताप के शासनकाल में सबसे रोचक तथ्य यह है कि मुगल सम्राट Akbar बिना युद्ध के Pratap को अपने अधीन लाना चाहते थे, इसलिए Akbar ने maharana pratap को समझाने के लिए चार राजदूत नियुक्त किए थे, जिसमें सर्वप्रथम Jalal Khan maharana pratap के पास गए। इसी क्रम में Mansingh, Bhagwandas तथा राजा टोडरमल Pratap को समझाने के लिए पहुँचे, लेकिन maharana pratap ने चारों को निराश किया। इस तरह maharana pratap ने मुगलों की अधीनता स्वीकार करने से इनकार कर दिया, जिसके परिणाम स्वरूप हल्दी घाटी की ऐतिहासिक युद्ध लड़ी गई। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 को Mewar के maharana pratap का समर्थन करने वाले घुड़सवारों और धनुर्धारियों और मुगल सम्राट Akbar की सेना के बीच लड़ा गया था, जिसका नेतृत्व आमेर के राजा Mansingh प्रथम ने किया था। इस युद्ध में maharana pratap को मुख्य रूप से भील जनजाति का सहयोग मिला था। इस युद्ध में राणा पूजा भील का महत्वपूर्ण योगदान रहा। इस युद्ध में बींदा के झालामान ने अपने प्राणों का बलिदान करके maharana pratap के जीवन की रक्षा की थी। वहीं ग्वालियर नरेश राजा रामशाह तोमर ने भी अपने तीन पुत्रों कुंवर शालीवाहन, कुंवर भवानी सिंह, कुंवर pratap singh और पौत्र बलभद्र सिंह एवं सैकड़ों वीर तोमर राजपूत योद्धाओं की मृत्यु हो गई थी। इतिहासकार मानते हैं कि इस युद्ध में कोई विजयी नहीं हुआ था, पर देखा जाए तो इस युद्ध को maharana pratap singh की विजय मानी जा सकती है। Akbar की विशाल सेना के सामने मुट्ठी भर राजपूत कितनी देर तक टिक पाते, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये युद्ध पूरे एक दिन चला और राजपूतों ने मुगलों के छक्के छुड़ा दिए। maharana pratap की सेना ने मुगलों की सेना को पीछे हटने के लिए मजबूर कर दिया था। और इसी युद्ध में maharana pratap ने अपने प्रिय घोड़े चेतक को खो दिया था। एक और महत्वपूर्ण युद्ध की बात करते हैं जो है दिवेर छापली का युद्ध। Rajasthan के इतिहास में दिवेर का युद्ध एक महत्वपूर्ण युद्ध माना जाता है, क्योंकि इस युद्ध में राणा प्रताप के खोए हुए राज्य की पुनः प्राप्ति होती है। इसके पश्चात राणा प्रताप व मुगलों के बीच चल रहे एक लंबे संघर्ष को युद्ध के रूप में बदल दिया गया, जिसके कारण कर्नल जेम्स टॉड ने इस युद्ध को Mewar का मैराथन कहा।
इस युद्ध के लिए जब सब प्रकार की तैयारियाँ हो गई तो महाराणा प्रताप, अमर सिंह, भामाशाह, चुंडावत, शक्तावत, सोलंकी, पडिहार, रावत शाखा के राजपूत और अन्य राजपूत सरदार दिवेर की ओर दल बल के साथ चल पड़े। दिवेर जाने के अन्य मार्गों व घाटियों में भीलों की टोलियाँ बिठा दी गईं, जिससे मेवाड़ के अन्यत्र बची हुई सैनिक चौकियों का दिवेर से कोई संबंध स्थापित न हो सके। अचानक maharana pratap की फौज दिवेर पहुँची तो मुगल दल में भगदड़ मच गई। मुगल सैनिक घाटी छोड़कर मैदानी क्षेत्र की तलाश में उत्तर के दर्रे से भागने लगे। महाराणा ने अपने दल के साथ भागती सेना का पीछा किया। घाटी का मार्ग इतना कटीला तथा उबड़-खाबड़ था कि मैदानी युद्ध में अभ्यस्त मुगल सैनिक विथकित हो गए। इस युद्ध में भी विजय maharana pratap की हुई। इस विजय के फलस्वरूप संपूर्ण मेवाड़ पर maharana pratap का अधिकार स्थापित हो गया। एक अर्थ में हल्दी घाटी का युद्ध का बदला राजपूतों ने दिवेर में चुकाया। दिवेर की विजय ने यह प्रमाणित कर दिया कि maharana pratap का शौर्य, संकल्प और वंश गौरव अकाट्य और अमिट है। इस युद्ध ने यह भी स्पष्ट कर दिया कि महाराणा के त्याग और बलिदान की भावना के नैतिक बल ने सत्तावादी नीति को परास्त किया। कर्नल टॉड ने जहाँ हल्दी घाटी को धर्मोपाली कहा, यहाँ के युद्ध को मैराथन की संज्ञा दी। maharana pratap के कुछ विजय के बारे में बात करें तो पंद्रह सौ उनासी से पंद्रह सौ पचासी तक पूर्वी उत्तर प्रदेश, बंगाल, बिहार और गुजरात के मुगल अधिकृत प्रदेशों में विद्रोह होने लगे थे और maharana pratap भी एक के बाद एक गढ़ जीतते जा रहे थे। अतः परिणाम स्वरूप Akbar उस विद्रोह को दबाने में उलझे रहे और मेवाड़ पर मुगलों का दबाव कम हो गया। इस बात का लाभ उठाकर maharana pratap ने पंद्रह सौ पचासी में मेवाड़ मुक्ति प्रयत्नों को और तेज कर दिया था। महाराणा जी की सेना ने मुगल चौकियों पर आक्रमण करने शुरू कर दिए और तुरंत ही Udaipur समेत 36 महत्वपूर्ण स्थान पर फिर से महाराणा का अधिकार स्थापित हो गया। maharana pratap ने जिस समय सिंहासन ग्रहण किया, उस समय जितने मेवाड़ की भूमि पर उनका अधिकार था, पूर्ण रूप से उतने ही भूमि भाग पर अब उनकी सत्ता फिर से स्थापित हो गई थी। बारह वर्ष के संघर्ष के बाद भी Akbar उसमें कोई परिवर्तन न कर सका और इस तरह maharana pratap का समय की लंबी अवधि के संघर्ष के बाद मेवाड़ को मुक्त करने में सफल रहे और ये समय मेवाड़ के लिए एक स्वर्ण युग साबित हुआ।
Mewar पर लगा हुआ Akbar ग्रहण का अंत 1585 में हुआ। उसके बाद maharana pratap उनके राज्य की सुख सुविधा में जुट गए, परंतु दुर्भाग्य से उसके 11 वर्ष के बाद ही 19 जनवरी पंद्रह में अपनी नई राजधानी चावंड में उनकी मृत्यु हो गई। पंद्रह में शिकार खेलते समय उन्हें चोट लगी थी, जिसकी वजह से वे उस चोट से कभी उबर नहीं पाए और उनकी सिर्फ सत्तावन वर्ष की आयु में मृत्यु हो गई। तो ये थी पूरी जानकारी महान योद्धा maharana pratap जी के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.